स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपके अपने ही चैनल Cric11 Prediction में। गाइस आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं थर्ड और फाइनल odi मुकाबला जो कि खेला जाएगा ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच में। आप लोगों को मालूम है तीन odi मैचों की श्रृंखला खेले जाने वाली थी, जिसमें से एक एक मुकाबला दोनों टीम ने यहाँ पे जीत कर मतलब श्रृंखला को जीवित रखा है। और आपको बताता चलूँ, पिछले मुकाबले में बहुत बड़े बड़े चेंजेस दोनों टीम में हुए थे, तो ऐसे में अब क्या वो जो बड़े खिलाड़ी बेंच पर गए थे इस मुकाबले में वापसी कर सकते हैं, वीडियो में हम लोग फुल डिस्कस किया जाएगा। So without wasting your time हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखो स्टार्टिंग में आप लोगों को सबसे इंपॉर्टेंट बात आप लोगों को बता देना चाहूँगा, वीडियो के कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन में मेरे telegram का लिंक होगा, आप लोग यहाँ पे आ जाना। अदरवाइज आप लोग क्रिक 2580 भी लिख कर सर्च करके भी आ सकते हो। बताता चलो ये मेरा सेकंड चैनल है, इस वजह से आप लोगों को यहाँ पे सब्सक्राइबर कम देखने को मिल रहे होंगे। अदरवाइज आप लोग सब्सक्राइबर देखकर प्लीज़ स्किल्स का अंदाज़ा मत लगाना। यहाँ पे आना तो चार नवंबर और छः जून का मैसेज प्रिंट किया हुआ होगा, आप लोग प्लीज़ मैसेज चेक कर लेना, नहीं तो आप लोग गलत चैनल पे जा सकते हो, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लोग हैं जो कि मेरे नाम से फेक चैनल वगैरह क्रिएट किए हुए हैं और वहाँ पे वो मुझसे भी ज़्यादा नकली सब्सक्राइबर लेकर बैठे हैं। तो आप लोग किसी गलत चैनल पे मत जाना, अच्छे जगह पे आना, सही जगह पे आना, ठीक है। आप लोगों को बिल्कुल फ्री टीम यहाँ पे प्रोवाइड करा दी जाती है आफ्टर टॉस, बाकी गाइडेंस वगैरह दे दी जाती है जो आप लोगों को काफ़ी हेल्प कर सकती है। यहाँ पे दोस्तों मैं आप लोगों को चलो मुकाबले से रिलेटेड बात किया जाए, अब बाईस नवंबर को आठ बज के पचास मिनट पर आप लोगों को अपने भारत टाइम अनुसार सुबह में ये मुकाबला देखने को मिल जाएगा। यह वेन्यू बताता चलूँ तो मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड रहने वाला है, एमसीजी का ग्राउंड रहने वाला है, जहां पे फाइनल खेला गया था। आपको मालूम होगा यहीं पे फाइनल खेला गया था पाकिस्तान और इंग्लैंड का आज से 10 दिन पहले ऑलमोस्ट। यहाँ पे पिच क्या कुछ बिहेव करती है हम लोग बताते हैं। तो देखो यहाँ पे वो t20 format था, यहाँ पे ये odi फॉर्मेट है। थोड़ा फॉर्मेट बहुत डिफरेंट है। वहाँ पे मतलब टोटल 40 ओवर होते हैं और यहाँ पे एक ही पारी में 50 ओवर होते हैं। तो वैसे में माइंडसेट भी अलग होगी, लेकिन जहाँ तक हम लोगों को जानने को और सीखने को मिला था, यहाँ पे आप लोग ना स्टार्टिंग के जो 10 ओवर होते हैं यहाँ पे, जो कि कह सकते हो पावर प्ले के 10 ओवर होते हैं, अगर बैट्समैन यहाँ पे अच्छा खेलेंगे तो अच्छा खासा यहाँ पे स्कोर कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ इस जो ओवर होता है ना स्टार्टिंग के, यहाँ पे बॉल बहुत ज़्यादा स्विंग होती है। तो अगर बैट्समैन इसको ओवर को निकाल देते हैं अच्छे से, या तो डिफेंड करके या फिर टेक्निकल स्ट्रॉन्ग शॉट खेलकर, तो अच्छा खासा करते हुए दिख सकते हैं। अदरवाइज यहाँ पे बॉलर जो कि पेसर्स होते हैं आप लोगों को अच्छा खासा करते हुए दिख सकते हैं। head to head मुकाबले देखा जाए एक सौ चौवन मुकाबले खेले गए हैं और ऑस्ट्रेलिया टीम ने छियासी, वहीं इंग्लैंड टीम ने तिरसठ मुकाबले को वोन किया। तीन मुकाबला जिसका कोई भी रिजल्ट नहीं था, दो मुकाबला इन दोनों टीमों के बीच में टाई हुआ है। और बताता चलूँ ऐसे भी इन्हीं लोगों के बीच में खेला जाता है, जो कि एक बहुत ही मतलब जानी पहचानी और बहुत ही पॉपुलर यहाँ पे सीरीज रहती है टेस्ट की। और देखिए टोटल 146 मुकाबले इस odi में ग्राउंड का रिकॉर्ड बता रहा हूं, तो इस ग्राउंड पे 146 odi मुकाबले खेले गए हैं, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने बहत्तर, चेस करने वाली टीम ने तिहत्तर मुकाबले को वन किया है। एक मुकाबला यहाँ पे टाई हुआ है। तो यहाँ पे ये ज़्यादा मैटर नहीं करेगा कि कौन सी टीम टॉस जीतकर बैट कर रही है, कौन सी टीम बॉल कर रही है। यहाँ पे जो टीम अच्छा खेलेगी वो यहाँ पे मुकाबला जीत सकती है। तो यहाँ पे ये सब नहीं मैटर करने वाला है कि टॉस जीतिए, बैटिंग कीजिए या बॉलिंग कीजिए।
अभी तक तो ग्राउंड से हम लोगों को यही समझ में आ रहा है odi फॉर्मेट के हिसाब से। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर आप लोग 220 से लेकर 250 के समथिंग मान के चल सकते हो। हाईएस्ट स्कोर आईसीसी वर्ल्ड 11 का बना था 344 रन 8 विकेट के नुकसान पे, और लोवेस्ट यहाँ पे इंग्लैंड टीम का है। अमूमन तौर पे आप लोगों को ऐसा देखने को नहीं मिलता है, हाईएस्ट ही आप लोगों को हर जगह इंग्लैंड का देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पे लोवेस्ट है चौरानवे रन बना के ऑल आउट हो गई थी पूरी इंग्लैंड की टीम। स्कोरिंग पैटर्न पे हम लोग नजर डालते हैं, यहाँ पे क्या कुछ स्कोर बनता है तो 200 से कम 44 बार स्कोर बना है, 200 से 250 के बीच में 65 बार स्कोर बना है, 250 से 300 के बीच में 24 बार स्कोर बना है, बाकी 300 से ज़्यादा यहाँ पे 13 बार स्कोर बना है। तो जो कि हम लोगों को यहाँ पे स्कोरिंग पैटर्न के अनुसार सबसे ज़्यादा स्कोर बनता हुआ दिख रहा है वो दिख रहा है 200 से लेकर 250 के बीच में। और मैंने आप लोगों को एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर भी यही बताया, दो सौ से लेकर सॉरी दो सौ बीस से लेकर 250, तो कहीं ना कहीं आप लोग यही 200 से लेकर 250 के बीच मान के चल सकते हो, क्योंकि लॉजिक के अकॉर्डिंग सबसे ज़्यादा स्कोर इसी पैटर्न में हुआ है। यहाँ पे बात करते हैं रिसेंट के कुछ मुकाबले खेले गए हैं odi के, क्या कुछ होता है तो देखिएगा। एक मुकाबला खेला गया था 18 जनवरी 2019 को, लगभग आज से तीन साल पहले मुकाबला खेला गया था, ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के बीच में खेला गया था। ऑस्ट्रेलिया की टीम फर्स्ट बैट करते हुए 230 रन बनाई थी, अपने ऑल आउट हो गई थी, ठीक है। वहीं जवाब में अपनी भारत की टीम 234 रन बना के इसको ईजिली चेज कर गई थी, अभी सात विकेट हाथ में था तभी। एक और मुकाबला 14 जनवरी 2018 को खेला गया था ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड के बीच में। ऑस्ट्रेलिया की टीम पहले बैटिंग करते हुए 304 रन बनाई थी आठ विकेट के नुकसान पे। इंग्लैंड की टीम जवाब में इसको चेज कर गई थी 308 बनाकर अपने पांच ही विकेट खोई थी और पांच विकेट अभी हाथ में रहती इस मुकाबले को जीत गई थी। एक और मुकाबला देखते हैं पंद्रह जनवरी दो को खेला गया था, आज से करीबन पांच साल पहले, ठीक है। वहां पे देखो ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान के बीच में मुकाबला हुआ था, जहां पे ऑस्ट्रेलिया टीम 220 बना के ऑल आउट हो गई थी। वहीं जवाब में पाकिस्तान टीम 221 बना के चार ही विकेट खोकर अभी छह विकेट हाथ में था, तभी यह मुकाबला जीत गई थी। तो देखो एक चीज मैं जहां तक मैंने नोटिस किया है आप लोगों को समझा देता हूं। यहां पे जैसे कि मैंने आप लोगों को ऊपर से ये बताया कि यहाँ पे फर्स्ट बैट करो सेकंड बैट करो, ज्यादा कुछ मैटर नहीं करने वाला है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो लास्ट के तीन मुकाबले खेले गए ना, यहाँ पे आप देखिएगा हर बार चेजिंग करने वाली टीम ने ही यहाँ पे मुकाबला वोन किया है और हर बार मुकाबला ना ऑस्ट्रेलिया से ही था और ऑस्ट्रेलिया की टीम हर बार यहाँ पे फर्स्ट बैट करते हुए हारी है। तो कहीं ना कहीं आप लोग जो चीज़ मैं ये बता रहा हूँ आप लोग अपने ध्यान में रखना, स्पेशली आप लोग ग्रैंड लीग में इस चीज़ को ज़रूर अप्लाई कर सकते हो कि अगर ऑस्ट्रेलिया की टीम फर्स्ट बैट करे ना तो आप लोग आ, मतलब इंग्लैंड के फेवर में टीम ट्राई करके चल सकते हो, ठीक है। यहाँ पे फिलहाल जो कि मैं आप लोगों को एकदम डेप्थ में एनालिसिस करके बता रहा हूँ, किसी भी चैनल पे आप लोगों को इस प्रकार का लॉजिक आप लोगों को कोई नहीं बताएगा जो कि सिर्फ मेरे चैनल पे प्रोवाइड कराई जाती है। बात करते हैं इंग्लैंड टीम की क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है। उससे पहले प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, जो लोग चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करना। आप लोगों को बताता चलो पिछले मुकाबले में बहुत बड़े बड़े चेंजेस हुए थे, लेकिन हो सकता है अब यहाँ पे मेन खिलाड़ी खेलते हुए दिख सकते हैं, क्योंकि ये दोनों टीमों के लिए काफी इंपॉर्टेंट मुकाबला है, सीरीज डिसाइडर मुकाबला है, तो हो सकता है यहाँ पे चेंजेस हो।
अब पिछले मुकाबले में क्या कुछ चेंज हुआ था मैं आप लोगों को बताता हूं। Jos Buttler, Chris Jordan, Luke Wood, Ollie Stone बाहर गए थे। अब अंदर कौन आया था तो मोइन अली जॉस बटलर के प्लेस पे आए थे और कप्तानी भी कर रहे थे। क्रिस वोक्स खेले थे, सैम कुरन खेले थे, आदिल राशिद खेले थे, ठीक है। तो हो सकता है ल्यूक वुड और ओली स्टोन को ज़्यादा तवज्जो ना दिया जाए, ये लोग बेंच पे ही रहें और मतलब ये लोग बेंच पे रहें। और यहाँ से जो कि मुझको लगता है क्या आप लोगों को अगेन यहाँ से बटलर और क्रिस जॉर्डन खेलते हुए दिख सकते हैं और मतलब हो सकता है यहाँ से सैम कुरन बाहर जा सकते हैं। सैम कुरन का पिछले मुकाबले में कुछ बहुत अच्छा परफॉर्मेंस था नहीं, लेकिन जो वर्ल्ड कप खेला गया है प्लेयर ऑफ the tournament थे, तो एक अच्छे खिलाड़ी ये सा, साबित हो सकते हैं। तो बात करते हैं इन लोगों की possible playing eleven with recent score card के साथ। तो देखिएगा जैसन रॉय बिल्कुल फ्लॉप है, पिछले दो मुकाबले से कुछ खासा नहीं कर पाए हैं, मात्र खाता भी नहीं खुल पाया था पिछले मुकाबले में। फिल साल्ट की बात करते हैं तो तेईस रनों का स्कोर ये कर पाए थे। डेविड मलान पिछले मुकाबले में खाता नहीं खुला था और सारे लोग अपनी टीम में सीवीसी भी इनको ट्राई कर रहे थे, हम लोगों ने अपनी टीम से इनको ड्रॉप किया था। बाकी उससे पहले इन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस किया हुआ है। जेम्स विंस बहुत ही लाजवाब परफॉर्मेंस दिए थे, बहुत ही लाजवाब परफॉर्मेंस किए थे, तारीफ योग्य साठ रनों का स्कोर इन्होंने किया था। वहीं सैम बिलिंग्स के महत्वपूर्ण इकहत्तर रन थे, ठीक है, फिर भी टीम नहीं जीत पाई थी। मोइन अली दस रन प्लस बॉलिंग से एक विकेट इनको मिला था, क्रिस वोक्स को बॉलिंग से दो विकेट मिला था। सैम कुरन बिल्कुल ही फ्लॉप थे, बैटिंग से खाता नहीं खुला था, बॉलिंग से भी खाता नहीं खुला था, लेकिन अच्छे खिलाड़ी हैं, खेलेंगे तो आप लोगों के लिए इस मुकाबले में इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। लियम डॉसन की बात करते हैं, बैटिंग से बीस रनों का स्कोर किया था, बॉलिंग से इनको कोई भी विकेट नहीं मिला था। वहीं डेविड विली को पिछले मुकाबले में दो विकेट मिला था, आदिल राशिद को तीन विकेट मिला था। अब इनके तरफ से देखो बॉलर्स ने तो कहीं ना कहीं कम बेसी अच्छा काम किया था, लेकिन बैटिंग लाइनअप में देखिएगा ना तो बहुत सारे बैट्समैन फ्लॉप हुए थे। जैसन रॉय फ्लॉप हुए थे, फिल साल्ट फ्लॉप हुए थे, डेविड मलान फ्लॉप हुए थे, मोइन अली फ्लॉप हुए थे, यहां तक कि देखिए क्रिस वोक्स और सैम करन ये भी बैट्समैन है फ्लॉप हुए थे। लियम डसन को भी बैट्समैन मान सकते हो, आदिल राशिद और ये सब मतलब यार ऑलराउंडर लेकर खेल रहे हैं, ये पूरी मतलब ग्यारह खिलाड़ी सारे एक ऑलराउंडर खिलाड़ी हैं। आदिल राशिद जो कि फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेला जाता है इंग्लैंड की तरफ से, वहां पे ये ओपनिंग करते हैं और I think दस सेंचुरी भी इनके नाम है, तो ये सारे ही ऑलराउंडर खिलाड़ी हैं। और लेकिन बैटिंग में देखिएगा तो सिर्फ दो ही खिलाड़ी जेम्स विंस और सैम बिलिंग्स ने कुछ लाज रखा था टीम का, बाकी लगभग नौ खिलाड़ी बिल्कुल ही फ्लॉप चले गए थे, ठीक है। तो यही एक रीजन था कि इनकी टीम मतलब हार गई थी। बाकी देखो जैसे कि मैंने बेंच से बताया, हो सकता है यहाँ से जॉस बटलर, क्रिस जॉर्डन आप लोगों को इस मुकाबले में खेलते हुए दिखे। ल्यूक वुड, ओली स्टोन एक मतलब यंग खिलाड़ी है, तो मुझको नहीं लगता इन लोगों पर ज़्यादा अभी मतलब भरोसा दिखाया जा सकता है, क्योंकि सीरीज डिसाइडर मुकाबला है। अगर ये मतलब इंग्लैंड की टीम अगर मुकाबला जीत गई होती तो हो सकता था इन लोगों को मौका मिल सकता था। इनके तरफ से हम लोग देखते हैं ओपन डेथ बॉलर कौन कौन हो सकता है। तो यहाँ से देखो मैं आप लोगों को बताता चलूँ, और डेविड विली के साथ क्रिस वोक्स को ओपनिंग में मान सकते हो, डेथ में Sam Curran, Chris Woakes, David Willey को आप लोग मान के चल सकते हो। इनके तरफ से खिलाड़ी जो कि आप लोगों को अच्छे खासे ओवर करते हुए दिख सकते हैं, डेविड विली देखो आ, मतलब 10 ओवर कंप्लीट नहीं कर रहे हैं फिर भी 8-9 ओवर कर दे रहे हैं, तो अच्छा खासा मान सकते हो। लियम डसन ठीक ठाक ओवर करते हैं, क्रिस वोक्स अच्छी खासी ओवर करते हैं, आदिल राशिद अच्छी खासी ओवर करते हैं, ठीक है। बाकी देखो सैम कुरन के ओवर कटे थे और यहाँ से David Malan as a batsman ही खेलते हैं। हाँ पहले मुकाबले में बॉलिंग कर दिए थे, लेकिन ऑली स्टोन, ल्यूक वुड और क्रिस जॉर्डन ये खेलेंगे तो बॉलिंग कर सकते हो। तो देखो मोस्ट ऑफ द इनके तरफ से ऑलराउंडर ही खिलाड़ी हैं, तो मतलब कोई कभी भी बॉलिंग कर सकता है, लेकिन कम से कम आप एक खिलाड़ी से सात से आठ ओवर उम्मीद लगा के चल ही सकते हो, ठीक है। बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया टीम की क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है। होप अभी तक जो चीज़ मैं आप लोगों को समझा रहा हूँ प्लीज़ समझ आए हो तो लाइक कर देना वीडियो को। बाकी जो लोग चैनल पर होंगे सब्सक्राइब नहीं किए होंगे प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर लेना। आप लोग सब्सक्राइबर देखकर स्किल्स का अंदाजा मत लगाना, आप लोगों को बहुत अच्छी यहाँ पे इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराऊंगा मैं। देखो ऑस्ट्रेलिया की तरफ से डेविड वार्नर के साथ ट्रेविस हेड ओपनिंग किए थे। पहले मुकाबले में तो दोनों ने ही अच्छा परफॉर्मेंस किया था, लेकिन पिछले मुकाबले में बिल्कुल फ्लॉप थे, 16 और 19 का स्कोर कर पाए थे। बाकी स्टीवन स्मिथ लाजवाब ये फॉर्म में चल रहे हैं, पिछले पांच मुकाबले का आप इनका स्कोर जाकर देख लेना गूगल पे, ठीक है। बहुत ही अच्छा स्कोर कर रहे हैं, मतलब हर बार फिफ्टी प्लस का स्कोर किए हैं। तो आ, आ, मतलब आईसीसी के रैंकिंग में भी कहीं ना कहीं उथल पुथल ये मचा चुके हैं। मार्नस लाबुशान देखो पिछले मुकाबले में मैंने इनको कहा था इंपॉर्टेंट कि आप लोग अपनी टीम में जरूर रखना, काफ़ी ज़्यादा लोग अपनी टीम से ड्रॉप कर रहे थे और भाई बहुत ही अच्छे खिलाड़ी हैं। टेस्ट क्रिकेट में तो आईसीसी रैंकिंग नंबर वन भी रह चुके हैं मात्र 18 मुकाबले खेल के, तो आप लोग इसी से अंदाज़ा लगा सकते हो। कंसिस्टेंसी मशीन है ये, इनको फ्यूचर स्मिथ मान के चल सकते हो। एलेक्स कैरी खाता नहीं खुल पाया था। बाकी पिछले मुकाबले में देखो इनके तरफ से भी चेंज हुआ था, बताता चलूँ। देखो मिचेल मार्श खेले थे पिछले मुकाबले में, कैमरून ग्रीन बेंच पे गए थे। मिचेल मार्श बीस रन पचास रन का स्कोर किए थे, बैटिंग से बॉलिंग से भी मतलब बॉलिंग किए थे, खाता नहीं खुल पाया था। वहीं मार्कस स्टोनिस की बात करते हैं तो अभी तक देखो बिल्कुल ही फ्लॉप थे, और लेकिन वर्ल्ड कप में अच्छा परफॉर्मेंस इन्होंने किया है। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ I think सत्रह अट्ठारह बॉलों में इन्होंने हाफ सेंचुरी भी जड़ दिया था, तेरह रन प्लस बॉलिंग किया था, विकेट नहीं मिला था। एस्टन अगर अट्ठारह रन प्लस बॉलिंग से इनको भी कोई विकेट नहीं मिला था। अब जोश हेजलवुड पिछले मुकाबले में पैट कमिंस के जगह पे खेलते हुए कप्तानी किए थे, जिन्हों जिन्हों को मतलब दो विकेट मिला था, और मिचेल स्टार्क को चार विकेट मिला था, एडम जंपा को भी चार विकेट मिला था। लाजवाब परफॉर्मेंस दोनों बॉलर का था। यहाँ से देखो हम लोग इनके तरफ से ओपन डेथ बॉलर देख लेते हैं, तो यहाँ से आप लोग मिचेल स्टार्क, जोश हेजलवुड अगर खेलते हैं तो मान सकते हो जोश हेजलवुड I think खेलेंगे। अब मुझको जो हो सकता है ना एस्टन अगर और यहाँ से मार्कस स्टोनिस को टीम बाहर करके कैमरून ग्रीन और यहाँ से पैट कमिंस खेलते हुए दिख सकते हैं। डेथ में Mitchell Starc, Josh Hazlewood, Pat Cummins खेलेंगे तो वो भी बॉलिंग करते हुए दिख सकते हैं। इनके तरफ से बॉलिंग इन्फॉर्मेशन आप लोग देख लीजिए, खिलाड़ी जो कि अच्छी खासी ओवर करते हुए दिख सकते हैं, Josh Hazlewood, Mitchell Starc, Pat Cummins और एडम जंपा के आप लोग मतलब दस दस ओवर मान के चल सकते हो। बाकी एस्टन अगर और मार्कस स्टोनिस और कैमरून ग्रीन खेलेगा, इन तीनों में से कोई दो ही खेलेंगे, तो इन लोगों में ओवर आप लोगों को डिवाइड होता हुआ दिख सकता है। बाकी देखो ऑस्ट्रेलिया के ओवरऑल सारे खिलाड़ी को रिकॉर्ड, अगर कोई बेंच से खिलाड़ी खेल लेता है तो आप लोग बिल्कुल रिकॉर्ड वगैरह रीड करके चल सकते हो और बहुत ये काम आ जाता है। तो अगर कोई खिलाड़ी बेंच से अगर आप लोगों को खेले तो बिल्कुल देख लेना, लेकिन मुझको नहीं लगता है ज़्यादा कोई चेंज होगा। कैमरून ग्रीन का रिकॉर्ड आएंगे तो देख लेना। बाकी एस्टन आगर, सीन एबॉट, ये लोग पैट कमिंस बहुत अच्छा रिकॉर्ड रखते हैं, टीम के कैप्टन रहेंगे आएंगे तो तिहत्तर मुकाबले में एक सौ उन्नीस विकेट इनके नाम है, right arm fast medium bowling करते हैं। वहीं देखो इंग्लैंड के भी ओवरऑल सारे खिलाड़ी को रिकॉर्ड है, तो अगर इनके तरफ से कोई और खिलाड़ी खेलेगा तो रिकॉर्ड देख लेना। बटलर का रिकॉर्ड देख लेना, सैंतालीस का एवरेज है, एक सौ मुकाबले बयालीस सौ पैंतालीस रन है, ठीक है। तो आप लोग बिल्कुल रीड वगैरह करके चल सकते हो। डेविड मलान का बहुत ही लाजवाब यहाँ पे इंप्रेसिव एवरेज है, तिरपन का एवरेज है, नौ मुकाबले तीन सौ उन्नीस रन है। जैसन रॉय का भी ओवरऑल अच्छा स्टेट है, एक सौ सात मुकाबले उनतीस सौ चौवन रन, बैटिंग से चालीस का एवरेज है, लेकिन अभी देखो फॉर्म में नहीं है, तो हो सकता है आप लोगों को इस मुकाबले में कहीं ना कहीं एक मैच विनिंग परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं। तो आप लोग देख लेना, यहाँ से रीड कर लेना, स्क्रीनशॉट ले लेना। बाकी चलते हैं dream11 पर और देखते हैं इस मुकाबले से रिलेटेड हमारी क्या कुछ टीम बन के रेडी हो रही है। देखो दोस्तों बात करते हैं विकेट कीपर ऑप्शन का, उससे पहले बता दूं प्लीज वीडियो देख कर आना, तभी जो चीज़ मैं यहाँ पे समझा पाऊंगा आप लोग अच्छे से समझ पाओगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग वीडियो देख कर आना। तो जो लोग वीडियो देखकर ऑलरेडी आ रहे हो प्लीज़ लाइक करना, जो लोग चैनल पे नए होंगे सब्सक्राइब नहीं किए होंगे सब्सक्राइब कर कॉल नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर लेना। देखो विकेट कीपर ऑप्शन में आप लोगों को तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे। मुझको लगता है इस मुकाबले में बटलर खेलेंगे तो ये इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। अब पिछले मुकाबले के परफॉर्मेंस के बेस पे बहुत सारे लोग सैम बिलिंग्स को टीम में ट्राई कर रहे हैं, तो फिलहाल देखो ये मतलब इंपॉर्टेंट मुकाबला है तो मैं थोड़ा एक्सपीरियंस खिलाड़ी के साथ जाना ज़्यादा बेहतर समझ रहा हूँ, तो फिलहाल मैंने बटलर को टीम में रखा है। बात करते हैं बैटिंग सेक्शन से, तो स्टीवन स्मिथ, डेविड मनार और डेविड वार्नर को मैंने टीम में रखा है। बाकी ऑप्शन की बात किया जाए तो लाबुशान का ऑप्शन है, मिचेल मार्श काफ़ी नीचे खेलेंगे, चाहो तो ट्राई कर सकते हो, फिफ्टी ओवर का मैच है तो बैटिंग आने के चांसेस रहेंगे, लेकिन बॉलिंग बहुत ज़्यादा नहीं कर रहे हैं। तो फिलहाल देखो मुझको ज़्यादा बैट्समैन पर भरोसा नहीं आ रहा है, बॉलर्स अच्छा खासा कर रहे हैं पिछले दो मुकाबले से, यही देखने को मिला है। और एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर भी देखिएगा तो जैसे कि मैंने कहा दो सौ बीस से दो सौ पचास मान के चल सकते हो, मतलब आप लोगों को बॉलर्स यहाँ पे ज़्यादा अच्छा करते हुए दिख सकते हैं। इस वजह से मैंने टीम में अपने ज़्यादा बॉलर्स लिया है। हो सकता है मैं यहाँ पे ले सकता हूँ ट्रेविस हेड हेड वगैरह को भी ले सकता हूँ, ठीक है। बाकी जेम्स विंस, फिल साल्ट, ये थोड़ा सा कंसिस्टेंसी की प्रॉब्लम रहती है, खेलेंगे तो बहुत लंबा खेलेंगे, अदरवाइज बहुत जल्दी आउट होते हुए भी दिख सकते हैं। बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन से, तो यहाँ से सिर्फ मैंने सैम कुरन को टीम में ट्राई किया है। मोइन अली खेलते भी है तो ओवर कटेगा, ठीक है, तो अगर खेलेंगे तो बटलर कप्तानी करने वाले हैं, तो मोइन अली को ओवर कटेंगे तो फिलहाल मैं नहीं ले रहा हूँ। मार्कस स्टोनिस के भी ओवर कट रहे हैं, बैटिंग से कुछ ज़्यादा फॉर्म में है नहीं। लियाम डसन ओवर जरूर फेंक रहे हैं लेकिन बैटिंग करने आठ नौ नंबर पर आ रहे हैं। तो सैम कुरन ही एक बेस्ट में दिख रहे हैं, भले से पिछले मुकाबले में माइनस में पॉइंट दिए हो लेकिन वर्ल्ड कप इनका बहुत अच्छा गया था, तो बस रिसेंट फॉर्म की वजह से मैं अपने टीम में ट्राई कर रहा हूँ। बात करते हैं बॉलिंग सेक्शन से, तो यहाँ पे मैंने पूरा भरमार लगा दिया है। Adam Zampa, Mitchell Starc, Adil Rashid, Josh Hazlewood और डेविड विली, क्रिस वोक्स यहाँ पे काफ़ी मस्ट पिक रहने वाले हैं। अब देखो मैं आपको बताता हूँ, क्रिस वोक्स, डेविड विली ये बैटिंग से भी बैकअप दे सकते हैं, आदिल राशिद को भी बैटिंग से आप लोग बांध के चल सकते हो, ठीक है। और अगर पैट कमिंस खेलेंगे और ऑस्ट्रेलिया की टीम फर्स्ट बॉल करेगी तो मैं अपने टीम में इनको भी ट्राई करके चल सकता हूं। बाकी क्रिस जॉर्डन खेलेंगे, इंग्लैंड की टीम फर्स्ट बॉल करेगी तो मैं इनको भी ट्राई करके चल सकता हूं, because ये दोनों अपनी टीम की तरफ से डेथ में बॉलिंग करने के लिए जाने जाते हैं। तो फिलहाल कुछ इस प्रकार की टीम बनकर रेडी हो रही है। और देखो सीन अबाउट चांसेस कम है लेकिन खेलेंगे तो एक ऑलराउंडर खिलाड़ी, ये ध्यान रखना। देखो बात करते हैं यहाँ से कैप्टन मैंने स्टीवन स्मिथ को बनाया जो कि एक बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, काफ़ी कंसिस्टेंट के साथ स्कोर करते हैं, तो फिलहाल मेरे टीम के कैप्टन रहने वाले हैं।
वीसी के तौर पे मैं क्रिस वोक्स के साथ गया हूँ, ठीक है। ऑप्शन की बात किया जाए तो डेविड विली हर मुकाबले में विकेट निकाल दे रहे हैं, बैटिंग से बैकअप दे सकते हैं, चाहो तो आप सैम कुरन को भी बिल्कुल ट्राई करके चल सकते हो। तो फिलहाल देखिए कुछ इस प्रकार की टीम मेरी देखने को मिल रही है, जहां पे captain Steven Smith, vice captain Chris Woakes हैं, लेकिन ये फाइनल टीम है नहीं, हो सकता है इस मुकाबले में आप लोगों को काफी बड़े बड़े अगेन चेंजेस होते हुए दिख जाए। तो इसके लिए आप लोग telegram पे एक्टिव रहना, जिसका लिंक वीडियो के कमेंट बॉक्स डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है। और आप लोगों को बार बार कह रहा हूँ ये मेरा सेकंड चैनल है, तो हो सकता है आपके आते आते सब्सक्राइबर घट बढ़ भी सकते हैं, तो ज़्यादा मैटर नहीं करने वाला है। आप लोग सब्सक्राइबर देखकर स्किल्स का अंदाजा मत लगाना, तो जरूर आ जाना यहाँ पे। बाकी क्रिक 2580 लिखकर सर्च करके भी आ सकते हो। पिंड मैसेज देख लेना, 4 नवंबर 6 जून का मैसेज होगा। और कभी भी आप लोगों को मेरे चैनल पे व्हाट्सअप नंबर या फिर कोई अदर ऐसा आ, मतलब आ, लिंक वगैरह आलतू फालतू देखने को नहीं मिलेगा। तो व्हाट्सअप नंबर वगैरह आप लोगों को किसी चैनल पे देखने को मिल रहा है तो समझ जाना आप लोग गलत चैनल पे हो, ठीक है। बिल्कुल फ्री टीम प्रोवाइड कराई जाती है, प्राइम टीम वाला यहाँ पे कोई झंझट नहीं है, आप लोगों को बिल्कुल फ्री टीम मिलेगी, तो आप लोग जरूर आ जाना। तो वीडियो लाइक करना, जो लोग चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब कर कॉल नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करना। मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।